वो लोग सिर्फ बोल के रह जाते हैं। हाँ, अब ये बात इन्होंने, इन्होंने जात की बात कही तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, जात नहीं नहीं, ये, ये तो मूर्तिमान स्वरूप है साक्षात, इसमें कोई उन्नीस बीस ही नहीं है।
कैसे इनके, इनके दिल में जिन्ना, सर एक सेकंड, एक सेकंड, इनके दिल में जिन्ना है।
अब दूसरी बात मैं कहता हूं, आपने जात की बात कही, देखिए यही मैं कहना चाहूंगा, एक बहुत अजीब बात है, जब हिंदू समाज की बात आए तो ब्राह्मण, ठाकुर, दलित, यादव, जाट, कुर्मी सब हो जाते हैं। भाई वहां क्यों नहीं होता? आप कभी बताइए कि ये शिया, ये सुन्नी, ये देवबंदी, ये बरेलवी, ये अहले हदीस और ये तुर्क, ये बहना, ये गद्दी, ये घोसी, ये पसमंदा, ये तो नहीं होता है। यही तरीका है कि एक में तो जात दिखाते रहो और बाकी में, जबकि मैं एक और बात कहूंगा पूरे अदब के साथ, विद्वान आदमी है ये, एक मुसलमानों का फिरका बताएं जिसने दूसरे के खिलाफ फतवा ना जारी कर रखा हो कि एंटी इस्लामिक है। और दुनिया भर में, भारत में ही नहीं, दुनिया भर में लड़ाई एक दूसरे के खिलाफ ना लड़ रहे हो, मगर यहां पर सब मुत्तहिद हो जाते हैं और हम लोग भी इसमें आ जाते हैं। हाँ साहब सब एक है। जैसे मैं तो लखनऊ के रहने वाला हूं साहब, बचपन में मैंने हिंदू मुस्लिम दंगे नहीं देखे, शिया सुन्नी दंगे देखे थे, मगर ये चीज कहीं सामने नहीं आती है। इसलिए ये भी एक षड्यंत्र है कि हिंदू समाज को वर्ग, जाति और उसमें विभाजित करके रखिए, और अगर आप जातियों में विभाजित करें तो वो सोशल, वो सोशली एक बड़ा अच्छा काम है।
प्रधानमंत्री का एक डायलॉग आपको याद दिलाऊं, अभी जो नया मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि हमने दलितों को जगह दी है, देखिए उनका सम्मान हम पार्लियामेंट में कर रहे थे, विपक्ष को स्वीकार नहीं है।
और जैसे ही ना ना नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसी बिंदु पे आ रहा हूं, अरे भाई मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, अरे मैं उसी पे आ रहा हूं, नहीं नहीं मैं उसी पे आ रहा हूं, मगर, मगर जब आप सारी जातियों को साथ में लेके एक यूनिट, एक छत्र के नीचे आ जाए, वो से, वो सांप्रदायिकता है।
अब तो आपने भी वही दाना डालना शुरू कर दिया है सर। अजय मिश्रा टेनी आपके इतनी बड़ी मजबूरी क्यों बन गए हैं सर, बताइए? ब्राह्मण मंत्री बनाया, यही मजबूरी है ना। अब उनको हटाने में डर रहे हैं कि इकलौता बनाया था, क्यों पंडित जी सही नहीं बोल रहे?
नहीं नहीं, देखिए जहां तक वो विषय कोर्ट में विचाराधीन है तो वो तकनीकी आधार के ऊपर तय होगा, जो भी तय होगा उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और जहां तक हम लोगों की जात की बात करते हैं तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, ये एम वाई कॉम्बिनेशन क्या था ये बताइए। चार जातियों को जूते मारने वाली किसकी वो थी? बिहार में भूरा बाल निकाल रहा हूं, भूरा बाल, चार जातियों का नाम अजगर, चार जातियां खा जाएंगी, खाम, के एच ए एम, ये सब जुमले किसके हैं? ये आज से तीस चालीस साल पहले से चला आ रहा है। जातियों में विभाजित करो और उसके बाद अपना उल्लू सीधा करो।
आप हिंदुओं को जातियों में बांटकर फायदा लेना चाहते हैं और मुस्लिम के जातियों की बात नहीं करते।
पहले तो मैं सुधांशु साहब से एक गुजारिश करूंगा कि आप अखिलेश यादव, राहुल गांधी एक जगह बैठ जाइए। अगर आप बोले तो इस होटल में रूम बुक करा देता हूँ, डिसाइड कर लीजिए कि मैं क्या हूँ, आप डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद आप, आप तमाम मिलकर एक साइन करके बोलिए ये हम सर्टिफाई कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट मैं अपने घर में बड़ा नहीं, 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 हम, हम कर देंगे ना, हमारे लिए बोल रहे हैं।
पता है उस कमरे में कौन सी कयामत आएगी, ये सब एक साथ बैठेंगे तो।
चलिए, अच्छा दूसरी बात ये है कि आपने मुसलमानों के बारे में सब सही कहा कि इसमें ज़ातें हैं, कास्ट, मैं भी मानता हूँ, मगर ये बताइए कि अगर वो कास्ट को आप ले लेंगे तो उसका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट क्या है? क्या कोई उसका नेता है?
भाई ब्राह्मण समाज का आपने अभी एग्जाम्पल दिया, आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, गाड़ी उनकी, बेटा उनका, चार को मारता है, मर मंत्री है, क्यों नहीं हटा रहे? क्योंकि उनके वोट चाहिए। आपने खुद कैबिनेट एक्सपेंशन में किया, प्राइम, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर पार्लियामेंट में कहा कि हमने ओबीसी समाज के लोगों को मिनिस्टर बनाया, प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं। तो हम तो वही कह रहे हैं ना कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मुसलमानों का होना चाहिए। और ये रियलिटी है, मुसलमानों में डाइवर्सिटी है, मुसलमानों में अंसारी है, मुसलमानों में कुरैशी है, मुसलमानों में मुस्लिम गुज्जर भी है, सैफी भी है, बहुत से सैयद हैं, पठान हैं, बहुत सी बरादरियां हैं, मगर एक चीज़ जो उनमें नहीं है वो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं है। और इसी वजह से हम पीछे हो रहे हैं। आपने सही कहा M Y combination, M Y combination में खाली वाई को फायदा हुआ, और आपके पास, आप तो साढ़े चार साल में मुख्यमंत्री ने सिर्फ ठाकुरवाद किया, इसीलिए बीजेपी परेशान है, दर्द सर का शिकार बीजेपी है कि अब कैसे करें कि हम कैसे ठाकुरवाद के टैग को निकालें। और आपने भी ऐसा जुमला बोल दिया, वो बेचारे नोटिस ही नहीं किया आपने, पंडित जी कह दिया उनको।
पर यह बताइए कि आपका खेल भी तो समझ में आ रहा है सर, मुस्लिम दलित कॉम्बिनेशन आप चाहते हैं, अंबेडकर की पार्टी से वहां पर स-, अ, स-, अ, महाराष्ट्र में आपने गठबंधन किया, वहां से लेकर अब तक आप भी छोटी पार्टी है राजभर साहब के साथ, आप भी तो एक, एक स्ट्रैटेजी से चल रहे हैं ना।
नहीं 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 नहीं, जा, नहीं नहीं, जाहिर है मैडम, आपका शुक्रिया, आपने हम स्ट्रेटेजी की बात की, मगर जहां तक दलित समाज की बात है, अब बताइए थोड़े दिन पहले क्या हुआ, मर्डर हो गया, एक परिवार का दो दो मर्डर हो गए, कितने मर्डर होते हैं यूपी में, दलित समाज पे जुल्म हो रहा है, ये तो बात बिल्कुल सच है। अच्छा, और एक देखिए, जुल्म जब होता है ना, एक गुप्ता साहब मर गए गोरखपुर पुलिस कस्टडी में, तो फौरन मुख्यमंत्री दौड़े, अखिलेश दौड़े, मुख्यमंत्री ने कहा पचास लाख नौकरी, अखिलेश ने इक्कीस लाख का चेक दे दिया। वही एक उत्तर प्रदेश कासगंज में अल्ताफ मारा गया पुलिस कस्टडी में, कोई पूछता नहीं है। फैसल उन्नाव मारा गया, कोई पूछता नहीं है। तो एट्रॉसिटीज में भी अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो फिर ये तो रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको, इसमें गलत क्या कह रहा हूं मैं।
अट्रॉसिटीज में भी आप लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं।
देखिए, जहां तक एट्रोसिटीज की बात है, हम किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करते। मैं तो एक सिंपल सी बात कहना चाहूंगा, इनके नजरिए में हमेशा आता है। पहले तो एक बात क्लियर कर दूं, इन्होंने हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए कहा कि भाई वो ठाकुर हैं। मान्यवर, जिसको हिंदू धर्म की परंपरा को पता हो कि जो व्यक्ति संत हो जाता है वह व्यक्ति अपना पूरा परिवार, जात तो छोड़िए परिवार छोड़ देते, अपना पिंड दान कर दिया जाता है, नाम बदल दिया जाता है। इसीलिए योगी जी अपने शपथ पत्र में अपने पिता का नाम नहीं लिखते, अपने गुरु महंत अवैद्यनाथ का नाम लिखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ परंपरा है, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, धरी रहे दो म्यान। अब मैं दूसरी बात पे आता हूं। देखिए, इनका तो अपना एक चश्मा है, एक नजरिया है, जैसी नजर है वैसा नजरिया है, इसलिए इनको तो यह भी नजर आता है। ये कोई आज की बात थोड़ी है।
कि मुस्लिमों पे अत्याचार ज्यादा हो रहा है, उनके ऊपर कार्रवाई ज्यादा हो रही है। ये जब पोटा आया था तब भी यही कहा गया था। चलिए पोटा लाए हम थे, हटाया था कांग्रेस ने। अरे टाडा याद करिए, लाए राजीव गांधी और हटाया गया नरसिम्हा राव के जमाने में। किस लिए? मुस्लिम ज्यादा शिकार हो रहे हैं। ये मुस्लिमों के अंदर जो एक विक्टिम कार्ड खेलने का जो तरीका है, उसने मुस्लिम समाज का बहुत अहित किया। क्यों? अब मैं ये भी बताता हूं। हमारी सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल का इलाका देखिए तो कौन से नाम जाने जाते थे? अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी, अबू सलेम, छोटा शकील। अब तो वो नाम नहीं दिखते। और मैं कहता हूं ये तब से नाम दिखने लगे जब से देश सेकुलर हो गया। जब ये देश सेकुलर नहीं था 1976 से पहले इसी उत्तर प्रदेश में बदायूं का रहने वाला शकील बदायूनी एक भजन लिखता था, लखनऊ का नौशाद अली उसको संगीत देता था और मोहम्मद रफी गाता था। और भजन क्या था? मन तरपत हरि दर्शन को आज मोर तेरे बिन बिगड़े सगरे काज। इसी उत्तर प्रदेश में मजरूह सुल्तानपुरी होते थे, जोश मलिहाबादी होते थे, अकबर इलाहाबादी होते थे, कैफी आजमी होते थे। मगर जब से सेकुलर हो गया, अबू सलेम, छोटा शकील, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद होने लगे। प्रॉब्लम वहां पे।
और ये वाले नाम आपको बहुत पसंद है, वहां शहाबुद्दीन से लेकर यहाँ पर यूपी में।
नहीं नहीं, इनकी पार्टी में जो 100 एमएलए हैं, क्रिमिनल केसेस उन पर हैं, दूध के धुले हुए हैं। 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, क्या बात कर रहे हैं ये? 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केस हैं, जब नहीं दिखा गया क्या? वो क्या लोकप्रिय नेता है और ये तमाम के तमाम बाहुबली हैं? 100 केसेस क्रिमिनल केसेस हैं, एक से एक केस है उनके ऊपर।
सर, लंदन में पढ़ा हुआ बैरिस्टर आज बाहुबलियों को डिफेंड कर रहा है, पॉलिटिक्स की मजबूरी है क्या?
नहीं डिफेंड नहीं, नहीं, नहीं डिफेंड, देखिए डिफेंड नहीं कर रहा हूं मैं, ये कह रहा हूं कि जब संविधान के तहत अगर आप उनको कन्विक्शन दिला दीजिए, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, कौन बोल रहा है? मगर अगर आप ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में 100 एमएलएज हैं जिन पर क्रिमिनल चार्जेस हैं, अच्छा ये पूछिए उनसे, 77 केसेस मुजफ्फरनगर राइट्स के विड्रॉ कर लिया आपने, क्यों विड्रॉ करे भाई? और रहा सवाल टाडा का, क्या कन्विक्शन रेट था टाडा का? Not even two, two three percent. POTA का क्या कन्विक्शन रेट था? Not even two three percent. आप कानून तो इस्तेमाल कर रहे हैं ना, मगर उसका कन्विक्शन रेट का। अच्छा और एक बात, ये आपका टेनी साहब, आपने घर क्यों नहीं तोड़ाया उनका? बुलडोजर क्यों नहीं लगाया उसको? अगर वही कोई करता है, बाबा बोलते बुलडोजर लगा दूंगा, इनका क्यों नहीं लगाया? क्योंकि वो बड़ी बरादरी के हैं, उनका वोट चाहिए, तो घर को छोड़िए, उनका बेटा तो टहल रहा था, वीडियो निकला तो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेकर उसको भिजा दिया। ये तो ये आप करेंगे तो सब चीज सही है, और कोई हम बोल रहे हैं कि भाई ये आप कर रहे हैं तो कोई गलत नहीं है। अच्छा ये बताइए, गोडसे की तारीफ मैंने की, हेमंत करकरे को बदुआ मैंने दी, आपके पास है ना, किसने किया? और आप सब भूल जाते हैं इन बातों को।
सैया भय कोतवाल सारे केस वापस ले लिए।
आपने अच्छी शब्द बोल दिया, सैया भाई कोतवाल। जानते हैं कहां पे हुए थे जाके कोतवाल? अभी जहां इन्होंने बात शुरू की वहीं से। आपने तो कहा कि ये तरफदारी कर रहे हैं। मुख्तार अंसारी पे मुकदमा दर्ज हुआ यहां, और जहां पे कहां पे उनको सैया कोतवाल नजर आए? पंजाब में महफूज मुकाम पर जलवा अफरोज थे। या यूं कहूं शुद्ध हिंदी में, पंजाब की कांग्रेस सरकार के स्नेहपूर्ण सानिध्य में स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे। अब बताइए कौन बी टीम है, कौन ए टीम है? दोनों में गजब की जुगलबंदी है।
अरे ये समझ नहीं आ रहा है, हैदराबाद की बिरयानी, अवध की बिरयानी, कौन सी बिरयानी अच्छी है?
वो अब मैं, अब मैं इस पे आ रहा हूं, अब इस पे भी आ रहा हूं। देखिए, ऐसा है कि जो लखीमपुर की घटना हुई वो बहुत दुखद थी, परंतु मैं कहना चाहूंगा कि वहां चार नहीं आठ लोगों की हत्या हुई थी। चार लोगों की कुचल कर हत्या हुई और आठ लोगों को घेर कर पीट पीट कर मार दिया गया। और जब हम संवेदनशीलता से बात करेंगे तो सारी हत्याएं एक समान हैं और सबके ऊपर एक समान कार्रवाई होनी चाहिए। परंतु यहां समस्या क्या है कि उसमें भी देखा जाता है कि ये वाली हत्या के बारे में बोलने में लाभ है, अमुक हत्या के बारे में बोलने में लाभ नहीं है। हमने अगर मुआवजा देने की बात कही तो सबके लिए कही।
हम्म,
मुजफ्फरनगर का जो इन्होंने केस कहा, मुजफ्फरनगर तो बड़ा यूनिक केस था। याद करिए, एक लाइन बोल दूं, अखिलेश जी की सरकार के समय में इन्होंने जितने लोगों पे रासुका लगाई थी, कोर्ट में कोई सस्टेन नहीं कर पाए, वो अलग बात है।
आपको भी सर नाम, नाम पता होगा क्या? ठीक है।
इन्होंने कहा हम एक समुदाय के केसेस विड्रॉ करेंगे, हाई कोर्ट से फटकार लगी इसलिए रुक गए। ऐसा कोई सरकार करती है कि कोई सांप्रदायिक दंगा हुआ तो हम एक कम्युनिटी के केसेस विड्रॉ करेंगे? तो उस ढंग का जो आपने कार्य किया था वो और कुछ नहीं था, वो आपके दिल में था, वो कह रहे थे, इसलिए जुगलबंदी इन दोनों में है और आरोप जो है दूसरों पे लगाते हैं।
कभी आपका दिल आएगा कि आप उन लोगों के घर जाएं जिनको वहां पर, जिनकी लिंचिंग हुई थी ना सर, उनको दिन दहाड़े उस घटना के बाद वहां पर पीट पीट कर मारा गया था, उन परिवारों का दर्द क्यों नहीं दर्द लगता है ओवैसी जी को? आपको तो नाम भी नहीं याद होगा सर।
अखलाक के घर को कौन गए थे? आप गए थे, मैं गया था, मैं गया था अखलाक घर को।
यही तो मैं कह रही हूं, आप मेरे ही बात को प्रूव कर रहे हैं।
नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, अरे, और, और, और एक, और एक बात, ये बोल रहे हैं कि और लखीमपुर में इतने लोग मारे गए, सुप्रीम कोर्ट जाकर कहिए बात ये।
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप ऐसे नाम गिन कर रखेंगे।
सुप्रीम कोर्ट में तो आपने तो आपको मानना पड़ा कि आप गलती किए।
नहीं, आप मेरे पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आप बोलिए जवाब साहब,
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप चार हिंद मुस्लिम नाम यहाँ गिनाएंगे, आप क्यों नहीं उन परिवारों के घर गए? आप इनको आईना दिखाते जिनकी वहां लिंचिंग हुई थी, जिनको हादसे के बाद आप गए थे उनके घर?
किसने कहा नहीं गए थे? बिल्कुल हमारे पार्टी, हमारे पार्टी के लोग गए थे।
किसके किसके घर?
मुझसे नहीं, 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 नहीं गए थे मत बोलिए, बिल्कुल गए थे, पार्टी के लोग गए, मुलाकात किए, हाथरस में भी गए, हर जगह गए, क्यों नहीं जाएंगे?
ओवैसी जी क्यों नहीं गए थे?
पर हम आपके बता रहे हैं कि अगर गुप्ता साहब मरते हैं तो एक रवैया, और, और टेनी की गाड़ी से लोग मरते हैं तो एक रवैया, उसका घर बुलडोजर में नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट को आपने तो ये नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट को आपने कहा कि हाँ और ये गलती हुई इसकी वजह से, अगर वो गाड़ी नहीं चलाता तो मरते क्यों लोग?
आपका एक मंत्री नहीं गया सर उन किसानों के घर जिनकी
नहीं नहीं, ए, ए, एक मिनट, आ, आप, आप ये बताइए, सिख परिवार मारे गए, मुख्यमंत्री चले आते, बुला लेते लखनऊ उनको हेलीकॉप्टर से, आप नहीं बुलाए, आप माइनॉरिटी है ना वो, चलिए मुसलमान माइनॉरिटी से योगी सरकार को मोहब्बत नहीं है, कम से कम उनको बुला लेते उन सिखों को। उसका बेटा जो मरने वाले का बेटा सरहद पर हमारी हिफाजत कर रहा है, बाप कहता है कि बेटा तू सरहद की हिफाजत कर, मैं खेत में यहाँ पर अनाज उगाऊंगा और खिलाऊंगा। आप बताइए, आप मुलाकात भी नहीं करते। अच्छा चलिए वो नहीं मिले, प्रधानमंत्री कम से कम एक फोन कर लेते, राजनाथ जी फोन कर लेते डिफेंस मिनिस्टर कि भाई हम आपके साथ हैं।
ब्रजेश पाठक आपके मंत्री गए थे उनके घर, जिनकी बाद में वहां पर पीट कर हत्या की गई थी, लेकिन किसानों के घर नहीं गए सर, कोई नहीं गया।
हाँ देखिए, नहीं नहीं, हम दोनों बातें बताते हैं। वैसे तो अगर बात कही, इन्होंने सिखों की बात कही, तो जिसका हाथ काट दिया गया जसबीर, वो तो कुछ नहीं था, उसके लिए किसी ने कोई शब्द बोला? ना वो सिख था, ना वो दलित था, ना वो किसान था, हाथ काट दिया गया, हाथ काट के लटका दिया गया। इतनी नृशंस हत्या कहीं और हुई होती तो पता नहीं कितना आसमान सर उठ। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये किसी भी चीज को बहुत सेलेक्टिवली देखने का प्रयास करते हैं, हम समान रूप से देखते हैं। और एक और बात मैं कहूंगा, इसे अन्यथा नहीं लेना चाहिए। भीड़ किसी ने गाड़ी ने आकर पीछे कुचला, अगर भाग्य से कोई व्यक्ति देख लेता गाड़ी पीछे से आ रही तो उसके बाद बचने की संभावना थी, पर अगर भीड़ ने घेर कर आपको लाठी से पीट पीट कर मारा, उसमें तो बचने की कोई संभावना नहीं थी।
आप जस्टिफाई कर रहे हैं क्या एक्सीडेंट को?
अब ना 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 ना, ना मैं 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 नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूं, ये
जस्टिफाई कर रहे हैं
सुधांशु
कहा गया कि ये भीड़, नहीं नहीं मेरी बात सुनिए ना।
क्राइम को, एक्सीडेंट नहीं, क्राइम को,
अब ये कहा गया कि जान के जीप चढ़ाई गई है, तो 120 बी के मुकदमे के तहत यह जांच के बाद सिद्ध होगा कि वो जान के चढ़ाई गई या अपने आप या गलती से चढ़ी, ठीक है, ये जांच में प्रूव हो जाएगा। मगर जिसको घेर के मारा गया इसमें तो किंतु परंतु है ही नहीं। इसमें भी कोई ये संभावना है कि बाई चांस वो फंस गया और बाई चांस लाठियां पड़ गई और बाई चांस वो मर गए, वो तो सरेआम हत्या है।
और उसमें बाई चांस है।
और यहां तक कहा गया, ना ना सुनिए ना, सुनिए, नहीं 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 मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं आगे की बात तो सुनिए।
नहीं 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 का जी नहीं नहीं सर, कौन सी गाड़ी थी? थार, उसमें बाई चांस है। आप पीछे से चढ़ा रहे हैं लोगों पर,
टिकैत जी तो ये बोले कि जिन लोगों ने लाठी से पीट के मारे गए उन पे हत्या का मुकदमा नहीं चलना चाहिए। इसका जवाब दीजिए ना, आप इतना डिस्क्रिमिनेशन कैसे कर सकते हैं? हत्या हत्या है, दोनों तरफ से मुकदमा चलना चाहिए।
आप क्यों नहीं गए? आप लोग किसानों के घर क्यों नहीं गए?
दोनों, हमने सबको समान रूप से दिया, ये तो गए भी नहीं, दिया भी नहीं।
ब्रजेश जी कहाँ गए थे? ब्रजेश जी किनके घर गए थे जिनकी बाद में हत्या की गई थी?
जी मानी हुई बात है, चूंकि उनके यहां तो किसी ने नाम तक नहीं लिया तो इसलिए हम लोग गए। और जहां तक ये बात है तो ये लोग जब आए तो एक और बात समझिए भैया, लखीमपुर की इतनी दौड़ चल रही थी, इतनी दौड़ चल रही थी पंजाब से कि मुख्यमंत्री अलग आएंगे और उनके अध्यक्ष अलग आएंगे। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब वहां लखीमपुर के किसानों से हमदर्दी नहीं है, उनके ऊपर राजनीति करने का उद्देश्य है।
नहीं मर
वरना अगर पार्टी है, और सुनिए, उधर प्रियंका गांधी अलग जाएंगी, राहुल गांधी जी अलग, भाई एक पार्टी के चार चार लोग जा रहे हैं, एक ही प्रांत के दो नेता अलग अलग जा रहे हैं, एक हवाई जहाज से जा रहा है और एक by road, Sidhu by road जा रहे हैं, चन्नी हवाई जहाज से जा रहे हैं।
और आप लोग सबको,
ये क्या है भाई?
और आप लोग हर जगह रोक रहे थे, अरेस्ट कर रहे थे सबको खाली।
हाँ, वो जो आपने बात कही उसका कारण जानते क्या है? ए, ये राहुल जी और प्रियंका जी के पास सिक्योरिटी कौन सी है?
जेड प्लस नहीं है, Z plus with A S L. A S L का मतलब होता है एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग। ये एसपीजी के बाद सबसे वो जो देश के गृह मंत्री के पास है, देश के रक्षा मंत्री के पास है, वो जहां जाएंगे तो पहले रूट को सैनिटाइज करते हैं, जहां जाना है उस जगह को देखते हैं और उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस उनको वहां लेके जाते हैं। आप बगैर प्रोग्राम के अगर आप जाना चाहते हैं तो जेड प्लस प्लस एसएल में मूव नहीं कर सकते। अब आप खुद नियम तोड़ते हैं, फिर कहते हैं सिक्योरिटी क्यों हटा दी गई।
ये तो ये सर ये तो चुटकुला हो गया सर, आप उनकी सुरक्षा के लिए उनको बंदी बना रहे थे।
अरे चुटकुला क्यों? अच्छा ये बताइए, मैंने तो सही बोला ना, वो कहते हैं हमें जरूरत नहीं है।
अरे अरे जब नेता को जाना है तो जाना है, वो आपकी फिर सिक्योरिटी इंश्योर करना आपका काम है।
अरे मैंने आपसे कहा ना, अगर आप जाएंगे तो ना ना बंदी, अरे सुनिए भाई, आपको ये पता नहीं है, एएसएल वाला जहां जाएगा एक एक थाने को खबर होगी, तो आपको वेल इन एडवांस बताना पड़ेगा, वहां पुलिस का बंदोबस्त होगा, ऐसे नहीं कि हवा में चल दिए।
आप बंदी बना देंगे, फिर वो झाड़ू करते हुए वीडियो निकालेंगे। अच्छा सर ये बताइए, सौ सीटों पर इनको फायदा पहुंचाएंगे आप?
हम
कितनी सीटों पर फायदा पहुंचाएंगे?
अरे ये इनको तो
जहां जहां आप लड़ेंगे सर इन्हीं को फायदा होगा ना, मुस्लिम वोट बटेगा।
कहाँ कहाँ हमसे कुछ फायदा नहीं हो रहा इनको, बल्कि हम इनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। बिहार में अगर सुनिए, बिहार में अगर आरजेडी के लोग हमारी बात मान लेते तो आज वो मुख्यमंत्री होते तेजस्वी।
कैसे?
नहीं माने हमारी बात को। हम, हम तो कई मरतबा प्रयास किए, कोशिश किए, मगर नहीं माने।
यहाँ अखिलेश जी बात कर रहे हैं, क्या बार बार कहा जा रहा है कि राजभर जी के जरिए, क्योंकि आपने पहले उनके साथ अलायंस किया था, राजभर जी के साथ आपको कोई पैगाम आया तो बता दीजिए सर।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए ना हमसे कोई को, कोई लव लेटर नहीं आया, कोई पैगाम नहीं आया, कोई कोई कुछ नहीं, मुझे बोले जा रहे हैं।
कोई लव लेटर नहीं है, इस लैला का कोई मजनू बनने को तैयार नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, कोई मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है। ये उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है और उत्तर प्रदेश जनता फैसला करेगी। हम ये बता रहे हैं कि आप यादव जो है नौ परसेंट हैं और दो दो मरतबा मुख्यमंत्री बन गए।
बार बार डरा रहे हैं सर, अब आप यादव के नाम पर डरा रहे हैं मुसलमानों को।
नहीं डरा नहीं रहे, नहीं डरा डरा नहीं रहे, हकीकत बयान कर रहे हैं। उन्नीस परसेंट को आप क्या करेंगे? हम क्या कोई बैंड बाजा की पार्टी है मुसलमान के हारमोनियम लेके वाह वाह करें और आपका तारीफ करें, थाली बजाएं और घर में बैठ जाएं?
सर पर मुस्लिम वोटर, मुस्लिम वोटर देखेगा ना सर कि कौन मोदी योगी को हरा सकता है।
अरे आप सुनिए मैडम,
जब आप पिछली बार सैंतीस सीट पर लड़े, इस बार आप सौ पर लड़िएगा, जब आप, आप मुख्यमंत्री नहीं दे सकते तो आपको क्यों वोट देगा?
अच्छा ये, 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 ये एक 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 मिनट, ए, एक एक मिनट, दो हजार नहीं नहीं दो हजार उन्नीस में हम तो हम नहीं लड़े, बीएसपी और सपा मिलकर लड़े, 75 परसेंट मुस्लिम वोट मिला और बीजेपी को 75 हिंदू वोट मिला, आपसे 15 सीट जीत पाए, हमारी वजह से हार गए क्या आप? अखिलेश यादव के परिवार के तीन तीन लोग हार गए, हमारी वजह से हार गए। इनमें इतनी अकल नहीं है कि हार रहे अपनी वजह से और जीतते हैं तो नेता की वजह से जीते, हारे तो मुस्लिम वोट नहीं दिया। हम मुसलमानों से कह रहे हैं कि भैया आप कब तक ये हार जीत में लगे रहेंगे, अपनी लीडरशिप को डेवलप करिए। आपका बार्गेनिंग पावर क्या है पॉलिटिक्स में? आपका कुछ है ही नहीं। आज उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट की कोई अहमियत नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको। वोट की अहमियत कब होगी? जब ये अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल लीडरशिप को बनाएंगे। अरे डर डर कर, डर, क्या डर डर के रहेंगे?
और आप मसीहा हैं उनके।
नहीं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं मैं
हाँ तो बस आप ही कह रहे हैं ना इनका कोई लीडरशिप नहीं है, आप मसीहा आए हैं हैदराबाद से।
नहीं नहीं नहीं, वो तो मैं तो वही कह रहा हूं ना कि मैं वहां पर अपनी मकबूलियत में इजाफा करने नहीं आया हूं।
मैं ये चाहता हूं कि जिस तरह हर समाज ने अपनी लीडरशिप बना ली, उस तरह मुस्लिम समाज अपनी लीडरशिप बनाए, पॉलिटिकल लीडरशिप बनाए।
हम्म, तो 19% पे आप कैसे जीत जाइएगा?
अरे छह, अ, नौ परसेंट, नहीं, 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 नौ परसेंट यादव की लीडरशिप है, बाघेल की लीडरशिप है, कुर्मियों की लीडरशिप है, जाट की लीडरशिप है।
बाकी चाहिए ना,
अब तो जा-, अब तो कह रहे हैं कि डिप्टी सीएम अखिलेश जाट को बना देंगे। क्या बात है, 19% को नहीं बनाएंगे आप? यही तो हम कह रहे हैं ना।
तो किसी को तो साथ लेके जाना पड़ेगा ना। अब आपसे कोई साथ हाथ मिलाए तब ना।
अरे आ, म-, अरे मैडम, बहुत से लोग हाथ मिलाएंगे, बहुत, अरे आप देखते जाइए।
कौन? कुछ हम लोगों को संकेत दीजिए किससे बातचीत हो रही है।
नहीं, जब हो जाएगा आपको बता देंगे, अभी आइए इतना जल्दी
तो 100 सीटों पर लड़ेंगे या पूरी सीटों पर?
नहीं।
क्योंकि देखिए, नहीं सर, एक, एक, एक बहुत सीरियस क्वेश्चन है।
स-, देखिए, ह-, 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 हमने
अगर आपको योगी को चुनौती देनी है तो मुस्लिम मतदाता ये देखता है कि मैं ऐसे व्यक्ति को वोट दूं जो योगी का को हरा सके। जब आपकी सरकार नहीं बनते हुए देखेंगे तो आपकी लोकप्रियता में आके ताली खूब बजाएंगे। आप अच्छे अच्छे भाषण देते हैं बैरिस्टर साहब, खूब ताली बजाएंगे, वोट देते समय सोचेंगे अखिलेश को दे दूं।
मैडम, मैडम सुनिए, मैं नहीं, तो आ, आप ये समझ रहे हैं कि जो हिंदू भाई हमारा है, जो यादव है, जो वो नहीं हराएगा योगी को, हम ही हराएंगे। हम ठेका लेकर रखे क्या? बताइए, वो लोग क्या करेंगे? वो लोग इंतजार करेंगे कब तक हमको ले जाकर सामने पेश करके आप, अ, दिखाएंगे, डराएंगे? वो उनका भी तो काम है ना हराए योगी को। आप देखिए कि ये कोई नहीं सवाल करता कि भाई हिंदू वोट नहीं मिलने की वजह से अखिलेश के परिवार के 3 लोग हार गए। 75% मुस्लिम वोट मिला, जिंदगी में इतना वोट नहीं मिला होगा उन लोगों को, सपा को और बीएसपी, तब भी आप बीजेपी को नहीं हरा पाए। ये हकीकत है, ये तो फैक्ट है, एम्पिरिकल एविडेंस है। मगर बीजेपी हारेगी जरूर, क्योंकि प्राइस राइज इशू है, सरसों का तेल इशू है, अनएम्प्लॉयमेंट है। आप मद-, मैडम आप देखिए कि 18 साल और 24 साल के बच्चे जब बाबा मुख्यमंत्री बने, जब अनएम्प्लॉयमेंट डबल हो गया, अभी 25-29 साल में क्या था, अब डबल हो गया। ये सब चीजें हैं, आप कुछ भी कर लो, आप मिल-, मिलिट्री का प्लेन उतार दो, सब करो, ये जमीन पर ये चीजें हैं और हर्ट करेगी।
राष्ट्रवाद का कोई काट है आपके पास तो बताइए, क्या काट है उसका?
अरे रा-, राष्ट्र, राष्ट्रवाद का कार्ड ये है।
ये जिन्ना गन्ना लेके आएंगे आप, कैसे आप संभाल लीजिएगा?
अरे हम, अरे हम तो जिन्ना को म-, म-, अरे
तो कृषि कानून भी वापस ले लिया सर, क्या हथियार है हाथ में दिखाइए।
देख लीजिए, देख लीजिए वेस्टर्न यूपी में क्या होगा। पूरा यूपी छोड़कर अमित शाह को वेस्टर्न यूपी का क्यों इंचार्ज बनाए, सुधांशु जी को बना देते।
मतलब पहली बार राजनाथ सिंह, अमित शाह के कद के नेता बूथ स्तर पर प्रभारी बना रहे हैं आप लोग। इस बार सही में डर गए हैं क्या आप?
आ, नहीं देखिए,
सुधांशु जी सुनिए, तीनों कृषि कानून आपकी सरकार कोई कल्पना नहीं कर सकता कि जिस कानून को इतना सीना ठोक कर लाए थे उसको आप वापस लेंगे। चुनावी मजबूरी नहीं है तो क्या है सर?
आ, देखिए, अगर चुनावी मजबूरी की बात होती तो उत्तर प्रदेश में जो ग्राम पंचायतों के चुनाव हुए 75 में 67 हमने जीते थे। यदि इस कारण के ऊपर आधार होता, हम बात में ज्यादातर चुनाव जीते हैं कि हिमाचल प्रदेश के अपवाद स्वरूप छोड़ के। हाँ, परंतु मैं ये भी कहना, ना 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 ना, ना सुनिए, देखिए वो कारण ये था कि ना ना ना, प्रधानमंत्री जी ने बहुत साफ कहा, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि कभी-कभी ऐसा होता है कि दिए के समान दिखने वाला सच भी हम समझाने में सफल नहीं हो पाते हैं, तो परिवार के मुखिया का यह दायित्व होता है कि परिवार का,
डर के बिना हटा लिए कानून। अचानक प्रेम आ गया किसानों पर, अचानक उनकी ठंडक आपको ठिठुराने लगी। जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, जो विश्व की, जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, वो समझा नहीं पाई किसानों को।
हाँ मानते हैं हम एक वर्ग को नहीं समझा पाए, तो परिवार के मुखिया का दायित्व है कि यदि परिवार का एक व्यक्ति भी अविश्वास में है तो उसके प्रति संवेदनशीलता से काम किया बजाय तकनीकी उस पर। मगर एक बात आपने जो अभी इनसे पूछी ना, मैंने क्यों बोला ये तो कह रहे हैं कि ये हैदराबाद से आए हैं यूपी में। अरे समाजवादी पार्टी वाले तो अफगानिस्तान से भी बात इंपोर्ट किए ले रहे हैं। ये शफीकुर रहमान बर्क क्या बोले थे तालिबान के बारे में? हम बोले थे। ये बताइए, उसका जमात, जमात इस्लामी वाले बोले। उसके बाद मुनव्वर राणा शायर बोल दिए, लखनऊ के अजीम शायर।
वो तो आप लोग के फेवरेट है सर, आपके पसंदीदा शायर बन चुके हैं वो।
तो इसलिए नहीं नहीं, अब मैं आपको बात बता रहा हूं, हकीकत जानते हैं क्या है कि ओवैसी जी जैसे लोग कैसे खड़े हुए हैं। सबसे पहले इनको ताकत किसने दी? एमआईएम की पहली सरकार इस देश में बनी तो अविभाजित आंध्र प्रदेश में कांग्रेस के साथ मिलकर बनी। फिर उसके बाद अगर इस आजाद हिंदुस्तान में सरकार में आप भागीदार थे, आपका गठबंधन था अविभाजित आंध्र प्रदेश में, अविभाजित आंध्र प्रदेश में आपका कांग्रेस का गठबंधन था।
सरकार, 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 सरकार बनी हमारी ना, ना, नहीं, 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 नहीं था, नहीं
लेकिन पहले कभी तो मोहब्बत थी।
अरे
थी, नहीं
अरे
भाई था आपका
थी।
कांग्रेस के साथ तो थे ना अलायंस में,
गठबंधन।
यूपीए नहीं, सुनिए, नहीं, नहीं, मैं यूपीए करेक्ट करता हूँ, आप बुजुर्ग,
और दूसरी बात अब सुनिए,
कभी तो मोहब्बत थी कांग्रेस से।
नहीं, नहीं, देखिए यूपीए के हम सपोर्ट किए दो हज़ार बा-, यू, दो हज़ार बारह में उनको छोड़ दिए,
हम्म, यूपीए को,
चलिए
हाँ ठीक है।
ये बात सही है।
ढकी छुपी मोहब्बत थी।
राहुल गांधी की वजह से
हाँ,
एक मिनट
क्या हुआ 2012 के बाद?
दो, दो, दो हज़ार बा-, वो लंब,
अंजना जी, अपनी बात पूरी कर दूं।
ठीक है, इसके बाद आऊंगी।
अब उनकी बात पूरी हो जान दिए।
हाँ पूरे हो जाए।
उन्होंने, उन्होंने ये कहा कि यूपीए को सपोर्ट किए थे कि हम तुमसे मोहब्बत करते हैं मगर पोशीदा पोशीदा। तो उसके बाद इन्होंने देखिए क्या किया, केरल में मुस्लिम लीग अगर भारत के इतिहास में पहली बार सत्ता में भागीदार बनी तो कांग्रेस के साथ। इस बार जाके आपने बंगाल में क्या किया, पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी के साथ गठबंधन किया कांग्रेस ने। असम में जाके किसके साथ किया, इन्हीं सेकुलर पार्टियों ने, बदरुद्दीन अजमल के साथ। तो खड़े तो इनके जैसे लोगों को वो कर रहे हैं, इसीलिए मैंने जिम्मेदारी से कहा कि वो इनकी बी टीम है, क्योंकि इन लोगों का, जिन लोगों का यह विचार है कि हार्ड लाइनर मुस्लिम्स को आगे रखना, रियल मुस्लिम्स को नहीं।
अब्दुल बारी सिद्दीकी और बदरुद्दीन अजमल के साथ आपको खड़ा कर रहे हैं कि कांग्रेस के प्रॉप हैं आप।
सुनिए, सुनिए, नहीं, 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 सुधांशु जी, औरंगाबाद की सीट शिवसेना को हमने हराया नहीं हराया आपको बगैर कांग्रेस से सपोर्ट के? हमने हराया ना, हमने हराया। बिहार में हम पांच एमएलए जीते, कांग्रेस को हराया हमने, उन्नीस लड़े जिसमें से कांग्रेस को हराया हमने। तो ये आप वो दूसरी जो मिसालें दे रहे हैं सही है। हाँ, जहां तक हमारी बात आपसे कह रहे हैं कि अगर हम किसी से मोहब्बत करें खुल के करते हैं, नफरत करें खुल के करते हैं। ये हमको आदत नहीं है कि चिलमन के पास भी ठहरेंगे, चेहरा भी दिखाएंगे, बेटा दे-, चेहरा देख लो, वो नहीं होगा हमसे। मोहब्बत करें खुल के करेंगे, नफरत करेंगे जब पॉलिटिक्स तो वही है।
सर लवर टाइप सबको समझाना पड़ता है आपको, देखिए हमारा कांग्रेस से भी तो बुरा है, हमारा उनसे भी बुरा है, सब।
अब दूसरे, दूसरे लोग नहीं, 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 देखिए अब ये सवाल कर रहे हैं ना, अब, अब आप यहां पर राहुल गांधी को बुला लीजिए, वही जबान बोलेंगे हमारे बारे में। अखिलेश को बुला लीजिए, वही जबान बोलेंगे। देखिए एक नहीं, इन सब के लैला है ना, इनके घर में चिराग नहीं जलता बगैर हमारा नाम लिए।
अगर आप लैला हैं तो किसके लैला हैं फिर?
हमारा नाम लेना जरूरी है, क्यों डराना है मुसलमानों से। एक्चुअल फैक्ट में आप बताइए आपने उत्तर प्रदेश मुसलमानों से क्या किया। मैंने आरटीआई एप्लीकेशन डाला, प्रधानमंत्री ग्रा-, आ, ग्रा-, आवास योजना ग्रामीण, आप मुझे दस घर बता दीजिए मुसलमानों को दिया आपने। तीन साल में प्रधानमंत्री ऐलान, दस घर बताइए हमको। सुधांशु, मैं आप, मैं आपको आरटीआई अप्लाई आप भेजा देता हूं, बस देख लीजिए आप।
सब, सब, सबका साथ सबका विकास एक फार्स है, वो कह रहे हैं।
आ, और, और, और एक बात, मेरे क्वेश्चन डालने के बाद पार्लियामेंट में उत्तर प्रदेश के मदरसा टीचर्स को तनख्वाह देना पड़ा। कल आपके मिनिस्टर ने इकरार किया उस बात का कि हाँ आपकी छुट्टी मिली, उसके बाद हमने फौरन उनकी तनख्वाहें दी। यही तो हम कह रहे हैं कि भाई मुसलमानों को ये बात समझना है कि आपको अपनी लीडरशिप बनाना है, इसमें जमहूरियत मजबूत होगी।
क्या बिगड़ गया आपका कांग्रेस के साथ, क्यों यूपीए से बाहर हो गए?
हाँ
क्या राहुल गांधी, उनके नेतृत्व क्षमता पर आपको ममता बनर्जी कह रही हैं कि विदेशी वेकेशन से नहीं चलेगा?
नहीं नहीं, मैं, मैं अब आ, नहीं नहीं, अब, अब ममता बनर्जी हमारे से मुकाबला करे, उनको बी टीम बना दी, हम बोल रहे नहीं भाई वो तो हमारा टैग है।
आप तो हर राज्य में जाते हैं और फिर
अरे नहीं नहीं, कांग्रेस उनको बी टीम कह रही है, मजा आएगा ना गोवा में। अब गोवा में बताइए कौन बी टीम है, वहां पर आप भी है, ममता भी है, कांग्रेस भी है।
ममता बनर्जी चुनाव लड़ रही हैं जोर शोर से, पूरे गोवा में उन्होंने होर्डिंग्स लगवाई हैं,
अरे लड़िए, बहुत अच्छा है, हम तो यही कह रहे हैं कि लड़िए चुनाव, और हमको यकीन है कि आने वाले दो तीन साल में कांग्रेस इंप्लोड हो जाएगी। बिल्कुल भाई, बिल्कुल होगी।
इम्प्लोड हो जाएगी, अंदर ही अंदर फट जाएगी। जी ट्वेंटी थ्री पर भरोसा है आपका?
देखिए,
हाँ नहीं नहीं, हम, हमको सिर्फ अल्लाह भरोसा इंसानों पे नहीं है।
जी ट्वेंटी थ्री तोड़ेगा, कौन तोड़ेगा?
देखिए,
राहुल गांधी, एक सेकंड सर, राहुल गांधी के नेतृत्व क्षमता पर,
कौन है हम नहीं जानते उनको, कभी नहीं जानते।
राहुल गांधी को
आप जानते हैं तो बता दीजिए।
अब देखिए, बस एक इन्होंने तो अधीर रंजन चौधरी ने ममता जी को पागल कह दिया था, इन्होंने काम जानते नहीं या हकीकत जानते हैं क्या सब अलग अलग कारणों से चुनाव लड़ रहे हैं।
टाइम समाप्त जी, जल्दी प्लीज।
बस दो लाइन में कह रहा हूं, एक समाजवादी पार्टी है जिसकी जमीन चली गई है, उसे जमीन वापस पानी है। बसपा की जमीन खिसक गई है, उसे अपनी जमीन बचानी है। कांग्रेस पार्टी को अपनी केवल उपस्थिति दर्ज करानी है। इनके जैसे लोग हैं जिनको आग लगानी है और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को सरकार बचानी है, क्योंकि विपक्ष की स्थिति जानते हैं क्या है? हिंदी में कहावत होती है, बहुत है जोगी मठ उजाड़, और हमारी है एक है जोगी धुआंधार। और एक लाइन और कहूंगा, इन्होंने चिराग की बात कही तो आपसे साहब एक अर्ज है कि जो खेल विपक्ष खेल रहा है सांप्रदायिकता के नाम पे, तो कागज का है लिबास, चिरागों का शहर है, चलना संभल संभल के चूंकि तुम नशे में हो।
एक बात बोलूं बाबा के बारे में, घर को आग लगी घर के चिराग से, देख लेना आप।
अरे यही तो मैं कह रहा हूं, सब चिराग एक दूसरे को लगाने में लगे हुए हैं।
अवध की बिरयानी या हैदराबाद की बिरयानी, फैसला आपको करना है। बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए, धन्यवाद। ओवैसी जी और सुधांशु जी, आप दोनों का बहुत बहुत।